कि अभी तक मैं काफी सैड था कि वीडियो हट चुकी है और मेरा दिमाग भी खराब हो रहा था कि आखिर हटी तो हटी क्यों हाला कि मुझे अभी तक पता नहीं चला है कि क्या रीजन या किस डायलोग या एक्जाक्ट किस डायलोग की वज़े से ये वीडियो टेक डाउन हुई है बट अब मैं देख रहा हूँ कि लोग मेरे डायलोग का खुझ से ही एक मतलम निकाल रहे हैं मैंने आर्टिकल्स भी देखे हैं वीडियो भी देखी हैं जहां पे मेरे एक-एक एक एक वर्ड को आउट ओफ कॉंटेक्स शो करके कलत रिप्रेजन्ट किया जा रहा है देखो गाईज जब भी हम कुछ कोई वीडियो देखते हैं या फिर कुछ सुनते हैं तो उसे हमें पूरे कॉंटेक्स्ट के साथ समझना चाहिए देखो ये तो एक फैक्ट है कि अगर तुम कोई सेंटेंस स्टेटमेंट या डायलोग को आधा पढ़ोगें या फिर उसका सिरफ एक सिंगल वर्ड पढ़ोगें तो उसके तो सौ मतलब निकल सकते हैं मेरे बहुत सारे स्लैंग्स को आउट ओफ कॉंटेक्स्ट ले जाया गया है मैं उनमें से तुम्हें एक एक्जाम्पल देता हूँ कि जब वीडियो में आमिर सिद्दे की ब्रैंड वाला पॉइंट कहता है कि टिक टॉक इंफ्लूइंसर्स के पास यूट्यूबर्स से जादा ब्रैंड्स होते हैं तो मैंने उसके रियाक्शन में कहा था कि जब इनकी ब्रैंड डील्स होती है तो एक इंडिविज्वल क्रियेटर के साथ ना होकर बहुत सारे क्रियेटर्स के को लेकर होती है तो उनकी एक individual creator की इतनी brand value नहीं होती और उसी brand value के context में मैंने एक dialogue बोला था कि मिठाई की दुकान पे लेके जाऊंगा दोसों में बिख जाएगा इस dialogue का मतलब सिर्फ और सिर्फ brand value से था जो मैंने दोसो रुपे से represent की थी अब मैं मैंने ये भी देखा है कि कुछ लोग मेरे slangs को Hindi to English translate करके घलत represent कर रहे हैं देखो guys अगर तुम Hindi में लिखे humor को English में translate करोगे तो मतलब change हो जाएगा बिल्कुली अगर मैं Hindi to English करता हूँ slangs को तो उसका एक अलग ही मतलब है और वो उस case में भी है जब तुम English to Hindi कर रहे हो वो दोनों cases में है तो guys please please अपनी assumptions को facts की तरह represent मत करो और अभी तो मुझे खुद नहीं पता है कि officially किस dialogue की वज़े से video take down हुआ है तो अपनी तरफ से assumptions मत लगाओ और प्लीज पूरा context समझो प्लीज